अयोध्या में प्राण प्रतिष्ठा से पहले हवन और राम कथा का कार्यक्रम आयोजित किया जाएगा। 1008 कुंडी हवन यहाँ पर कराए जाएंगे। जिस जगह पर हम मौजूद हैं आप देख सकते हैं कि कितना भव्य तरीके से ये गेट बनाया गया है और अंदर अभी तैयारियां मुकम्मल की जा रही हैं। अंदर जो है वो मूर्तियां रखी जाएंगी और अलग-अलग दिन अलग-अलग स्टार्स भी राम कथा में शामिल होने के लिए आने वाले हैं। 14 तारीख को मालिनी अवस्थी लोक गायिका वो शामिल होंगी। 17 तारीख को आ, जो है हेमा मालिनी यहाँ पर आएंगी और 22 तारीख तक इसी तरह से अलग-अलग लोग जो है वो आते रहेंगे। 21 तारीख को कुमार विश्वास को आना है, 20 तारीख को अनूप जलोटा यहाँ पे मौजूद रहेंगे और जो 22 जनवरी का दिन होगा उस दिन मनोज तिवारी, रवि किशन और दिनेश लाल यादव निरहुआ, ये तीनों के तीनों जो भोजपुरी फिल्म स्टार हैं और सांसद हैं तीनों, वो यहाँ पर आएंगे। तो बड़ी लंबी तैयारी यहाँ पर चल रही है और जो ये सेट बनाया जा रहा है, इस सेट को जो बाहुबली फिल्म में बनाने वाले जो लोग थे उन्होंने ही इस सेट को भी तैयार किया, इस गेट को तैयार किया है। यानी भव्य तैयारी चल रही है। 14 तारीख से यहाँ पर 1008 कुंडी हवन होगा और रामकथा होगी और ये कार्यक्रम 22 जनवरी तक चलेगा। कैमरामैन पंकज निगम के साथ सीमा नकवी, भारत समाचार, अयोध्या।